विशुद्धविज्ञानघनस्वरूपं विज्ञानविश्राणनबद्धदीक्षं दयानिधिं देहभृतां शरण्यं देवं हयग्रीवमहं प्रपद्ये। सर्वेभ्यः भवतां स्वागतम्। अस्मिन् भागे सन्ध्यावन्दनमन्त्रार्थशृङ्खलान्तर्गते सायं सन्ध्यावन्दनमन्त्राणां विषये किञ्चित् चर्चां कुर्मः। आगच्छन्तु, सप्तमे भागे वयं प्रविशामः। आदौ तावत् सायं सन्ध्यायां जलप्राशने विनियुक्तः मन्त्रः अग्निश्च मामन्युश्च इति वर्तते, तद्विषये पश्यामः। प्रथमं तावत् मन्त्रं शृण्वन्तु। ॐ अग्निश्च मामन्युश्च मन्युपतयश्च मन्युकृतेभ्यः पापेभ्यो रक्षन्तां यदह्ना पापमकार्षं मनसा वाचा हस्ताभ्यां पद्भ्यामुदरेण शिश्ना अहस्तदवलुम्पतु यत्किञ्च दुरितं मयि इदमहं माममृतयोनौ सत्ये ज्योतिषि जुहोमि स्वाहा इति एषः मन्त्रः। अर्थविषये ज्ञास्यामः। पश्यन्तु, अस्य मन्त्रस्य अर्थः सूर्यश्च मामन्युश्च इत्यत्र तृतीयभागे सन्ध्यावन्दनमन्त्रार्थशृङ्खलायां तृतीयभागे व्याख्यातः वर्तते। अत्रापि स एव अर्थः अत्र अनुसन्धेयः। अत्र विशेषतः तत्र सूर्य इति आसीत्, सूर्य इति स्थाने अग्निरिति, अहनि मया यत् पापं कृतम् अपि च यत्किञ्चित् दुष्कर्म कृतम् अहनि तत्सर्वम् अहरभिमानी देवः अवलुम्पतु नाशयतु इति च विशेषतः अत्र बोध्यम्। इस मंत्र का अर्थ संध्यावंदन श्रृंखला के इस वीडियो के पार्ट थ्री तृतीय भाग में बताया जा चुका है। इस मंत्र का अर्थ वैसे ही समझ लेना चाहिए। केवल इस मंत्र में विशेष रूप से सूर्य के स्थान पर अग्नि एवं दिन के अभिमानी देव हमारे पापों को नष्ट करें, ऐसा अर्थ अनु, अनुसंधान यहाँ कर लेना चाहिए। अगला मंत्र देखते हैं। सायं संध्या वंदने उपस्थानत्वेन उपस्थानकर्मणि विनियुक्तः मन्त्रः पञ्च मन्त्राः वर्तन्ते। तद् एकैकं पश्यामः। आदौ तावत् मन्त्रं तावत् एकत्र पश्यामः। इमं मे वरुणश्रुधी हवमद्या च मृडय त्वामवस्युराचके तत्त्वा यामि ब्रह्मणा वन्दमानस्तदाशास्ते यजमानो हविर्भिः अहेडमानो वरुणेह बोध्युरुशगुं समान आयुः प्रमोषीः। यच्चिद्धि ते विशो यथा प्रदेव वरुणव्रतम् मिनीमसि द्यवि द्यवि।
यत्किञ्चेदं वरुणदैव्ये जनेऽभिद्रोहं मनुष्याश्चरामसि। अचित्ती यत्तव धर्मायुयोऽपि ममानस्तस्मादेनसो देवरीरिषः। कितवासो यद्रिरिपुर्न दीवि यद्वाघा सत्यमुत यन्न विद्म। सर्वाता विश्य शिथिरेव देवाथा ते स्याम वरुणप्रियासः। इति पञ्च ऋचः वर्तन्ते। देवराजऋषिः, गायत्री जगती त्रिष्टुभश्छन्दांसि, सविता च देवता इति विनियोगानुसारं ज्ञातव्यम्। अर्थविषये पश्यामः। आदौ तावत् इमं मे वरुणश्रुधीहवम् अद्या च मृडय त्वाम् अवस्युराचके इति विषये पश्यामः। अत्र हे वरुण, मदीयम् इमं प्रार्थनापूर्वकम् आह्वानं शृणु। पुनः अद्य मां सुखिनं कुरु। अहम् आत्मनः रक्षणम् इच्छन् त्वाम् आह्वयामि इति अत्र भावः। हे वरुणदेव, मेरा प्रार्थना से युक्त आह्वान को सुनो, मुझे सुखी रखो। आपको मैं अपनी रक्षा के लिए यहाँ आह्वान कर रहा हूँ, मेरी रक्षा करें हे वरुणदेव। अग्रिमः मन्त्रः। तत्त्वायामि ब्रह्मणा वन्दमानस्तदाशास्ते यजमानो हविर्भिः अहेडमानो वरुण इह बोधि पुरुषगुं समान आयुः प्रमोषीः। हे वरुण, अहं त्वां ब्रह्मणा, ब्रह्मशब्दस्य अत्र वेदमन्त्रः इत्यर्थः। अहं त्वां ब्रह्मणा वेदमन्त्रैः नमस्कारं कुर्वन् याचामि, याचनां करोमि। त्वां, त्वं किं करोति? अहेडमानः अक्रुध्यन्, मम विषये क्रोधम् अकुर्वन् मम याचनं बुध्यस्व। हविरादिभिः त्वां यजन् यजमानोऽहं तव रक्षणम् आशास्ते। हे उरुशंस, बहुभिः मन्त्रैः स्तूयमान हे वरुण, इह अस्मिन् लोके मम याचनं बोधि, मत्कृतं याचनम् अवगच्छतु, मत्कृतं याचनं यच्छतु इत्यर्थः। अस्माकम् आयुः किं तद्याचनम्? अस्माकम् आयुः जीवनं मा प्रमोषीः, अस्माकं जीवनं मा नाशय, अस्माकम् आयुः दीर्घं यथा भवति तथा भवेत्, वेदोक्तं दीर्घमायुष्यम् अस्माकं कृते देहि इत्यर्थः। हे वरुण, आपके प्रति नमस्कार वचनों को प्रकट करते हुए हम आपसे याचना करते हैं। हमारे प्रति क्रोध भाव के बिना आप मेरी याचना को सुने। हविर्भागों के द्वारा यजन करता हुआ यजमान आपसे रक्षा की याचना करता है। इस पृथ्वी लोक में रक्षा प्रदान करो मुझे, हमारी आयु का नाशन मत करो, वेद विहित दीर्घायु हमें प्रदान करो।
अथ अग्रिमः मन्त्रः। यच्चिद्धिते विशो यथा प्रदेव वरुणव्रतं मिनीमसि द्यविद्यवि इति। हे वरुण, यदपि भवदीयव्रतं यागादिकं कर्म वर्तते तद्विषये वयं प्रतिदिनं तर्कयामः, आलोचयामः। यथा प्रजाः स्वस्वव्यापारं तर्कयन्ति तद्वत् वयं सर्वे वरुणविषये तर्कयामः इति दृष्टान्तः। वरुणं परिचरेम इत्यर्थः। वरुणविषये तर्कयन्तः तद्विषये एव मनस्सन्दधानाः वयं सर्वं कार्यं कुर्मः इत्यर्थः। जैसे मनुष्य अपनी व्यापार नित्य कर्तव्य के बारे में सोचते हैं, वैसे ही आपके विषय में अर्थात देवयज्ञादि के बारे में मैं, मैं सोचता हूँ और आपकी सेवा करता रहता हूँ। यत्किञ्चेदं वरुणदैव्ये जनेभिद्रोहं मनुष्या अश्चरामसि अचित्ती यत्तव धर्मायुयोपिम मानस्तस्मादेनसो देवरीरिषः। अस्य मन्त्रस्य अर्थः। हे वरुण, वयं मनुष्याः देवलोकवर्तिनि जने अर्थात् देवे त्वयि वा अज्ञानवशात् यदपि न्यूनातिरिक्तम् अभिद्रोहम् अपराधं कुर्मः, यदपि त्वदीयकर्मविनाशरूपं देवकार्यविघ्नरूपं यत् पापं कुर्मः, अस्माभिराचरितानि तादृशधर्मलोपनिमित्तरूपपापानि परिहृत्य अस्मान् रक्षतु। सर्वमपि पापं वरुणः प्रतिमुञ्चति इत्यर्थः। देवलोक में विद्यमान देवताओं के विषय में अथवा आपके विषय में अज्ञानवश जो अपराध हमने किया है, जो पाप हमने अनुष्ठान किया है, और आपके कर्म अर्थात यज्ञ विज्ञाधि यज्ञ के विघ्न रूप जो अपराध हम किए हों, वे सब अपराधों से उत्पन्न पापों का परिहार कर हमारी रक्षा करें। ये सभी पाप वरुण के अनुग्रह से नष्ट हो जाएंगे। ये यहाँ तात्पर्य है। अथ कितवासो यद्रिरिपुर्नदीवि यद्वाघा सत्यमुतयन्न विद्म सर्वाता विश्य शिथिरेव देवाथा ते स्याम वरुणप्रियासः। अस्य मन्त्रस्य अर्थविषये पश्यामः। कितवासः स्वार्थसाधनपराः धूर्तसमानाः मदीययज्ञकर्मणि नियुक्ताः ऋत्विजाः यत्कर्म नाशितवन्तः अपि च यस्मिन् कर्मणि सम्यक् न व्यवहृतवन्तः बुद्धिपूर्वकम् अबुद्धिपूर्वकं च यत् पापं वयं कृतवन्तः तानि सर्वाणि पापानि विष्य विनाशय। यान्यपि क्षुद्रपापानि अस्माभिराचरितानि तान्यपि शिथिलानीव कुरु। यथा शिथिलं भवति तथा कुरु। अथ सर्वपापनिरासात् वयं तव प्रियाः भवेम। वयं यजमानाः वरुणस्य प्रियाः भवेम।
हे वरुण, मेरे यज्ञ मेरे यज्ञ में नियुक्त ऋत्विक जो स्वार्थ के कारण कर्म का नाश किए हों और जो कर्म यथाविधि नहीं किए हों, अज्ञानवश एवं बुद्धिपूर्वक जो पाप किए हों, ऐसे सभी पापों को अर्थात अपराधों को नष्ट कर दो। जो भी न्यून रूप से अपराध किया है हमने, उसको भी शिथिल कर दो। समस्त पापों के नष्ट होने के कारण हम सदैव आपके प्रिय रहें। इस प्रकार यहाँ अर्थ के विषय में सायं संध्या के उपस्थान में जो पांच ऋक बोली जाती है उस विषय में हमने अर्थ चर्चा किया है। अब एक विशेष बात यहाँ आपको ध्यान देने वाली है, ध्यान देना है। सायं संध्या वंदने आदित्योपस्थान मंत्र विचारः। अत्र प्रश्नः उदेति यत् इमं मे वरुण इति पञ्चमन्त्रेषु वरुणलिङ्गं श्रूयते। इमं मे वरुण इत्यादि मन्त्रेषु वरुणलिङ्गं श्रूयते, कथं तर्हि सूर्योपस्थाने विनियोगः इति। वरुणोपस्थानं कर्तव्यत्वेन प्रतिभाति खलु इत्यपि प्रश्नः समायाति। एवं प्रश्ने उदिते सति समाधानत्वेन उच्यते। वारुणीभिः आदित्यमुपस्थाय प्रदक्षिणम् इति विनियुक्तत्वात् लिङ्गं बाधित्वा आदित्योपस्थाने एव विनियोगः, न तु वरुणोपस्थाने एतेषां मन्त्राणां विनियोगः भवति। एतत् सर्वं पूर्वमीमांसायां श्रुतिप्राबल्याधिकरणे विचार्य सम्यक् निरूपितम्। यथा तत्र ऐन्द्रिया गार्हपत्यमुपतिष्ठते इति वाक्यांशे द्रष्टव्यम्। तदुक्तं जैमिनीयन्यायमालायां श्रीमत् सायणाचार्येण श्रीमत् माधवाचार्येण उक्तम्। शक्तिरुक्ता श्रुतिशीघ्रा लिंगं श्रुत्यनुमापकं नैराकाङ्क्षात्मके बोधे श्रुत्या अग्नौ केवले स्थितिः इति माधवाचार्येण जैमिनीयन्यायमालायाम् एतत् सर्वं संगृह्य सम्यक् स्फुटं प्रदर्शितम्। हिंदी में आपको बताता हूँ। यहाँ सायं संध्या वंदन में आदित्योपस्थान के मंत्र में एक विशेष बात ध्यान देना है। यहाँ पर यह शंका उत्पन्न होता है कि वरुण मंत्र के द्वारा वरुणोपस्थान ना करके आदित्य का उपस्थान करना कैसे ठीक है, क्योंकि इमं मे वरुण इत्यादि पांच मंत्रों में वरुण देवता ही सुनाई दे रहा है। इसीलिए इन मंत्रों से वरुण देवता का उपस्थान ना करते हुए आदित्य का उपस्थान कैसे संभव हुआ। इसीलिए यहाँ समाधान में यहाँ कहना है कि वारुणीभिः आदित्यमुपस्थाय प्रदक्षिणम, इस विधिवाक्य में तृतीया श्रुति वारुणीभिः ये तृतीया विभक्ति है। इस विधिवाक्य में तृतीया श्रुति से मंत्र में विद्यमान वरुण लिंग अर्थात वरुण सूचक लिंग को बाधित करके श्रुति के द्वारा विनियुक्त है। अतः उपस्थान आदित्य का ही होगा, ना कि वारुण का। यह बात पूर्व मीमांसा शास्त्र में श्रुति प्राबल्याधिकरण में स्पष्ट किया गया है। वहां ऐन्द्रिया गार्हपत्यमुपतिष्ठते इस वाक्यांश को लेकर चर्चा एवं समाधान किया गया है। वैसे ही यहाँ भी इस शंका का भी समाधान उसी न्याय से यहाँ समझ लेना चाहिए। जैमिनीय न्यायमाला में श्री माधवाचार्य जी ने भी कहा है, शक्तिरुक्ता श्रुतिशीघ्रा लिंगं श्रुत्यनुमापकं नैराकांक्षात्मके बोधे श्रुत्या अग्नौ केवले स्थितिः। विस्तृत जानकारी के लिए आप उन शास्त्रों को पूर्व मीमांसा शास्त्रों में श्रुति प्राबल्याधिकरण में आप विस्तार रूप से देख सकते हैं। इस प्रकार हमने संध्यावंदन मंत्र श्रृंखला में सातों अधिकारों, सातों भागों में हमने विशेष रूप से प्रधान मंत्रों का अर्थ हमने देखा है। यहाँ सप्तम भाग समाप्त हुआ। इसी प्रकार हम अग्रिम अष्टम भाग में इस संध्यावंदन मन्त्रार्थ श्रृंखला का समापन करेंगे। उस अष्टम भाग में कुछ संध्यावंदन कर्म के विषय में कुछ विशेष अंश बताते हुए इस संध्यावंदन श्रृंखला का समापन करता हूँ। इत्थं सर्वेभ्यः अहं धन्यवादान् वितरोमि। अग्रिमे अष्टमे भागे सन्ध्यावन्दन विषयकाः कतिपय विषयाः अहं तत्र विशेषरूपेण समुपस्थाय सन्ध्यावन्दनमन्त्रार्थशृङ्खलायाः समाप्तिम् अहं करोमि। सर्वेभ्यः धन्यवादाः।